रुद्राक्ष को क्यों धारण करना चाहिए, रुद्राक्ष को धारण करने से क्या-क्या फायदे होते हैं, स्त्री पुरुष बूढ़े बच्चों को क्या रुद्राक्ष धारण करना चाहिए, अर्थात कौन-कौन लोग रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं, रुद्राक्ष कितने मुखी तक होते हैं, कौन सा मुखी रुद्राक्ष धारण करना सही रहता है, क्या रुद्राक्ष धारण करने के बाद कुछ नियमों का पालन भी करना होता है क्या, क्या राशि के अनुसार या जन्म कुंडली में बैठे ग्रहों के अनुसार रुद्राक्ष को धारण करना चाहिए, क्या ऐसे करने से ग्रहों की शांति होती है, ग्रह शांत होते हैं, रुद्राक्ष क्या है, असली नकली रुद्राक्ष की पहचान कैसे करें, छोटे या बड़े किस प्रकार के रुद्राक्ष के दाने गले में धारण करना चाहिए, अर्थात छोटे दाने धारण करें या बड़े दाने धारण करें, किस प्रकार जप योग्य होते हैं, किस प्रकार के दाने गले में धारण करने योग्य होते हैं। आपके मन में ऐसे ही कई अनेक सवाल होते हैं। किसी का कहना है कि मैंने गले में रुद्राक्ष को धारण किया हुआ है, परंतु मुझे लगता है कि मुझे इसका फल नहीं मिल पा रहा है। किसी का कहना है कि रुद्राक्ष के बारे में कहीं भी पूरी जानकारी नहीं मिलती है, जहां भी मिलता है सब आधी अधूरी जानकारी मिलती है। कृपया आप रुद्राक्ष के बारे में पूरी जानकारी बताइए। तो मैं आज आपको रुद्राक्ष के विषय में सारी जानकारी दूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको दूसरे वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। आपने बस शुरू से लेकर के लास्ट तक इस वीडियो को देखना है ताकि आपको रुद्राक्ष के विषय में सारी जानकारी मिल सके। भगवान शिव ने स्वयं रुद्राक्ष की महिमा बताते हुए कहा है कि मेरे आंसू से उत्पन्न यहाँ रुद्राक्ष के वृक्ष उत्पन्न हुए हैं, यह भुक्ति तथा मुक्ति को देने वाले हैं। तो हम सबसे पहले और बातों को जानने से पहले यह जान लेते हैं कि रुद्राक्ष कितनी मुखी तक होते हैं और प्रत्येक मुखी रुद्राक्ष का फल क्या-क्या होता है। प्रत्येक मुखी रुद्राक्ष को धारण करने का अलग-अलग फल होता है। वैसे तो रुद्राक्ष कई मुखी तक होते हैं, परंतु मुख्यतः चौदह मुखी तक का विशेष फल बताया गया है। एक मुखी रुद्राक्ष शिव स्वरूप है, यह भोग व मोक्ष फल प्रदान करता है। जिस स्थान में इसकी पूजा होती है वहां लक्ष्मी का ही वास होता है। उस स्थान से सारे उपद्रव नष्ट हो जाते हैं तथा वहां रहने वाले लोगों की सभी कामनाएं पूरी होती हैं। दो मुखी रुद्राक्ष को देवेश्वर कहा गया है। देवी देवता इन दोनों का स्वरूप माना गया है। इससे सभी कामनाओं की पूर्ति होती है। तीन मुखी वाला रुद्राक्ष सदा साक्षात साधन का फल देने वाला है। इसके प्रभाव से सारी विद्याएं प्रतिष्ठित होती हैं। यह अग्नि स्वरूप माना जाता है।
चार मुख वाला रुद्राक्ष साक्षात ब्रह्मा का रूप है। वह दर्शन एवं स्पर्श से शीघ्र ही धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष चारों पुरुषार्थों को देने वाला है। पांच मुख वाला रुद्राक्ष साक्षात कालाग्नि रूप है। वह सब कुछ करने में समर्थ है, सबको मुक्ति देने वाला है तथा संपूर्ण मनोवांछित फल प्रदान करने वाला है। छह मुख वाला रुद्राक्ष कार्तिकेय का रूप है। यदि दाहिनी बाह में उसे धारण किया जाए तो धारण करने वाला पाप मुक्त होकर के मुक्ति पाता है। यह विद्यार्थियों के लिए उत्तम होता है। सात मुख वाला रुद्राक्ष अनंग स्वरूप है और अनंग नाम से ही प्रसिद्ध है। अर्थात यह कामदेव का रूप है। इसे धारण करने से धन वृद्धि तथा रोगों का नाश होता है। आठ मुख वाला रुद्राक्ष अष्टमूर्ति भैरव रूप है। इसे साक्षात विनायक देव भी माना जाता है। इसे धारण करने से अन्न, वस्त्र तथा स्वर्ण आदि वृद्धि होती है तथा पूर्णायु होकर के शिवलोक को जाता है। नौ मुख वाले रुद्राक्ष को भैरव तथा कपिल मुनि का प्रतीक माना गया है अथवा नौ रूप धारण करने वाली माहेश्वरी दुर्गा उसकी अधिष्ठात्री देवी मानी गई है। इसे बाएं हाथ में धारण करने से समस्त पाप नष्ट होते हैं तथा यह भोग तथा मोक्ष को देने वाला है। सिद्ध होने पर सभी प्रकार की सिद्धियां प्राप्त होती हैं। दस मुख वाला रुद्राक्ष साक्षात भगवान विष्णु का रूप है। इसे धारण करने से मनुष्य की सभी कामनाएं पूर्ण होती है। भूत प्रेत बाधा तथा सभी प्रकार की बीमारियों को दूर करने वाला है और भी विघ्न शांत होते हैं। ग्यारह मुख वाला रुद्राक्ष रुद्र रूप है। इसको धारण करने से मनुष्य को सभी जगह विजय मिलती है। इसे गौरी शंकर और भगवती पार्वती का रूप माना जाता है। इसे घर, पूजा गृह अथवा तिजोरी में मंगल कामना के लिए रखना लाभदायक है। यह सबको मोहित करने वाला है। देवी भागवत पुराण में लिखा है, जो मनुष्य इसे शिखा में धारण करता है उसके पुण्य फल के विषय में सुनो। मनुष्य हजारों अश्वमेध यज्ञ करने, वाजपेय यज्ञ करने और सम्यक रूप से लाखों गायों के दान करने से जो फल प्राप्त करता है, वही फल उसे ग्यारह मुख रुद्राक्ष को धारण करने से शीघ्र ही प्राप्त हो जाता है। बारह मुख वाले रुद्राक्ष को बाल तथा कानों में धारण करने से द्वादश आदित्य प्रसन्न हो जाते हैं।
अश्वमेध यज्ञ करने से जो फल मिलता है वह फल केवल इसे धारण करने मात्र से मनुष्य को प्राप्त हो जाता है। यह सिद्ध होने पर सींग वाले जानवरों, व्याघ्रादि हिंसक पशुओं तथा शस्त्रधारी शत्रुओं का भय नहीं होता है। रोग आदि सब खत्म हो जाते हैं तथा सभी पापों से मुक्त होकर ऐश्वर्य संपन्न होकर मुक्त हो जाता है। तेरह मुख वाला रुद्राक्ष विश्वदेवों का स्वरूप है। अर्थात तेरह मुखी रुद्राक्ष यदि मिल जाए तो इसे कार्तिकेय का रूप भी जानना चाहिए। यह सभी प्रकार की कामनाओं, अर्थों तथा सिद्धियों को देने वाला है। उसके लिए रस, रसायन सब कुछ सिद्ध हो जाता है तथा समस्त प्रकार के भोग्य आदि पदार्थ उसे प्राप्त हो जाते हैं। चौदह मुख वाला रुद्राक्ष परम शिव रूप है। इसे हमेशा मस्तक पे ही धारण करना चाहिए तथा यह सिद्ध होने पर सभी प्रकार की सिद्धियों को सिद्ध करने वाला है। ये तो बताए मैंने आपको चौदह मुखी रुद्राक्ष को धारण करने का अलग-अलग फल क्या है, अलग-अलग मुखी का क्या फल होता है। रुद्राक्ष को धारण करने का मतलब होता है भुक्ति मुक्ति, अर्थात रुद्राक्ष एक मुक्ति का सबसे बड़ा साधन है। अगर आप ऐसा चाहते हैं कि मेरा इस संसार से कल्याण हो जाए तो आपको अवश्य रुद्राक्ष को धारण करना चाहिए। अगर आप ऐसा चाहते हैं कि जो भक्ति आप करते हैं उस भक्ति का फल आपको अति शीघ्र मिल जाए, जिस देवता की आप पूजा करते हैं वह देवता आप पे अतिशीघ्र प्रसन्न हो जाए, तो आपको रुद्राक्ष को अवश्य धारण करना चाहिए, क्योंकि रुद्राक्ष को धारण करने से मुक्ति का मार्ग खुल जाता है और इस मार्ग के खुल जाने से आपको भुक्ति मुक्ति मिल जाती है। अगर आप भगवान की भक्ति करते हैं तो आपको अवश्य ही रुद्राक्ष को धारण करना चाहिए। अगर नहीं भी करते हैं तो फिर भी आपको रुद्राक्ष को धारण करना चाहिए। यह रुद्राक्ष ना तो राशि के हिसाब से पहनना चाहिए, ना तो जन्म कुंडली में बैठे ग्रहों के हिसाब से धारण करना चाहिए। अर्थात जब भी आपके मन में रुद्राक्ष को धारण करने की इच्छा हो, श्रद्धा हो, तभी इस रुद्राक्ष को धारण करना चाहिए, क्योंकि रुद्राक्ष को धारण करने से उसे पुण्य मिलता ही रहता है। उस पुण्य के प्रभाव से वह भुक्ति मुक्ति फल को पाता है। अर्थात रुद्राक्ष को धारण करने वाला मनुष्य जिस भी पुण्य कर्म को करता है उसका कई गुना फल उसे मिलता रहता है। रुद्राक्ष को सभी वर्णों के लोग, स्त्री पुरुष, बूढ़े बच्चे सभी लोग धारण कर सकते हैं, क्योंकि भगवान शिव ने स्वयं ही सभी लोगों को रुद्राक्ष को धारण करने के लिए कहा है। भगवान शिव स्वयं कहते हैं, सर्वाश्रमाणां वर्णानां स्त्री शूद्राणां शिवाज्ञया धार्याः सदैव रुद्राक्षा यतीनां प्रणवेन ही। शिव के भक्तों को तो रुद्राक्ष धारण करना ही चाहिए, परंतु अन्य देवों के भक्तों को भी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। ऐसा करने से उन्हें अत्यंत पुण्य फल की प्राप्ति होती है। अब मैं आपको रुद्राक्ष की पहचान के बारे में बताता हूँ। आंवले के फल के समान रुद्राक्ष को उत्तम कहा गया है, अर्थात जितना आंवले का दाना होता है उससे बराबर का रुद्राक्ष का दाना सबसे उत्तम, सबसे अतिशीघ्र तथा सबसे ज्यादा फलदायी माना गया है। आंवले के बराबर के समान का दाना ही आपको हमेशा धारण करना चाहिए। यही रुद्राक्ष का सही दाना है, उत्तम है। और जो इसके बाद दूसरे नंबर का फल देने वाला रुद्राक्ष का दाना होता है वह बेर फल के समान दिखाई देता है, वह भी मध्यम फल देने वाला बताया गया है। और चने के बराबर फल के समान रुद्राक्ष को अधम कहते हैं, अर्थात जो चने के बराबर के समान जो रुद्राक्ष के दाने होते हैं उन्हें कभी धारण नहीं करना चाहिए। ऐसे रुद्राक्ष के दाने को धारण करने से किसी प्रकार का फल नहीं मिलता है। यह अधम बताए गए हैं, इन्हें हमेशा त्यागना चाहिए। सबसे उत्तम जो आंवले के बराबर रुद्राक्ष के दाने होते हैं वह सभी प्रकार के अरिष्टों को खत्म करते हैं, मनोवांछित फल प्रदान करने वाले होते हैं। बेर के फल के बराबर रुद्राक्ष भी संसार में सुख सौभाग्य को बढ़ाता है। और जो गुंजा के समान रुद्राक्ष होता है वह भी उत्तम माना जाता है, वह भी सभी प्रकार के अर्थों को देने वाला होता है। जो रुद्राक्ष सम, स्निग्ध, दृढ़, स्थूल, कंटकों से युक्त मनोहर आकृति वाले आदि रुद्राक्ष भुक्ति तथा मुक्ति को देने वाले होते हैं तथा छिन्न भिन्न कीड़ों से खाए हुए रुद्राक्ष, जिन रुद्राक्षों में कांटे न हो, घाव से युक्त रुद्राक्ष, जो रुद्राक्ष गोल न हो, ऐसे दोष युक्त रुद्राक्ष कभी भी धारण नहीं करना चाहिए। जिस रुद्राक्ष में पहले से ही छिद्र हो अर्थात पहले से ही छेद हो, ऐसे रुद्राक्ष उत्तम माना गया है। किसी के द्वारा छेद किया गया रुद्राक्ष को मध्यम फल देने वाला बताया गया है। जो रुद्राक्ष मशीनों के द्वारा किसी अन्य लकड़ी से बनाया गया हो या फिर मशीनों के द्वारा उन पर मुख का आकार दिया गया हो या फिर उन पर किसी प्रकार का कलर आदि किया गया हो, तो ऐसे रुद्राक्ष को कभी धारण नहीं करना चाहिए, अर्थात बनावटी रुद्राक्ष को कभी धारण नहीं करना चाहिए। यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूं कि रुद्राक्ष का मुख कैसे देखते हैं। जो गहरी लाइनें लंबी होती हैं वह रुद्राक्ष का मुख होता है। तो आप ऐसे जान लीजिए कि जो रुद्राक्ष का जो लाइन है, गहराई से लाइन है, इसे रुद्राक्ष का मुख कहा जाता है। जिस रुद्राक्ष में जितनी लाइनें होंगी उतनी मुखी वह रुद्राक्ष कहलाएगा। कहने का अर्थ यह है कि आप सही नकली रुद्राक्ष की अवश्य पहचान करके रुद्राक्ष को धारण कर लीजिए। अब मैं आपको बताता हूं कि रुद्राक्ष कैसे धारण करना चाहिए, कितने रुद्राक्ष के दाने धारण करने से रुद्राक्ष का पूर्ण फल मिलता है तथा वह रुद्राक्ष के दाने धारण करने से कब सिद्ध हो जाते हैं। आपको हमेशा यह ध्यान में रखना है कि जब रुद्राक्ष के पूरे दाने आप धारण करोगे तभी वह सिद्ध हो जाता है और रुद्राक्ष का पूरा फल आपको मिल जाता है। भगवान शिव ने जो रुद्राक्ष धारण करने की विधि बतलाई है वही विधि मैं आपको बताता हूं कि भगवान शिव ने किस विधि कितने दाने रुद्राक्ष धारण करने के लिए बताया है, वही विधि मैं आपको विस्तार से बताता हूं तथा यह भी बताता हूं कि रुद्राक्ष शरीर में कहां-कहां धारण करना चाहिए। मनुष्य को भक्तियुक्त होकर के 360 रुद्राक्ष के दाने 3 लड़ी में बना करके जैसे यज्ञोपवीत अर्थात जनेऊ को पहनते हैं उसी तरह से धारण करना चाहिए। सिका में 3, दाहिने तथा बाएं कानों में छह छह रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। 101 गले में, बाहों में 11, कोहनी तथा मणिबंध में भी रुद्राक्ष को धारण करना चाहिए। जनेऊ में 3 दाने तथा कमर में भी 5 दाने रुद्राक्ष को धारण करना चाहिए। सिका में 1, सिर में 30, गले में 50 तथा दोनों बाहों में 16-16 रुद्राक्ष दाने धारण करें तथा मणिबंध में 12 और कंधों पे 500 रुद्राक्ष धारण करें। 108 रुद्राक्ष की दाने की माला बना करके उपवीत की भांति धारण किया जा सकता है। अर्थात रुद्राक्ष के जितने दाने धारण आप कर सकते हैं उतने धारण कर देने चाहिए, क्योंकि रुद्राक्ष के जितने दाने आप धारण करोगे उसका अत्यधिक फल आपको मिलता रहेगा।
आप सोने में तथा चांदी के तार में रुद्राक्ष को पिरो करके भी आप धारण कर सकते हैं। गले में, दोनों हाथों में, बाहों में, कंधों में, कंठ में, कमर में, सिका में, मस्तक पर आदि आदि नाभि से ऊपर आप रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं। वैसे तो रुद्राक्ष का एक दाना भी धारण किया जाए तो उसका फल ही प्राप्त होता है, परंतु जो भक्ति पुरुष हैं उनको 108 या फिर 54, 27 दाने की रुद्राक्ष की माला बना करके धारण करना चाहिए। भक्ति तथा मुक्ति चाहने वाले पुरुष को इससे कम दाने की माला कभी धारण नहीं करनी चाहिए, बल्कि मोक्ष भुक्ति मुक्ति चाहने वाले पुरुष को इससे अधिक की माला धारण करना चाहिए। जो लोग मंत्र जानते हैं वह मंत्र के हिसाब से रुद्राक्ष को धारण करें तथा जिन लोगों को मंत्र का पता नहीं है वह लोग पंचाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय के जप के साथ समाहित होकर के रुद्राक्ष को धारण करें। भगवान शिव ने कहा है, रुद्राक्ष को धारण करने वालों को कभी भी मांस, मदिरा, लहसुन, प्याज अर्थात और भी तामसिक चीजें हैं, इनका सेवन कभी नहीं करना चाहिए। रुद्राक्ष को अपवित्र अवस्था में कभी धारण ना करें। वैश्यवृत्ति जहां पर मांस, मदिरा आदि का सेवन किया जाता हो या किया जा रहा हो, उनके सामने रुद्राक्ष को धारण करके कभी न जाइए। सब यात्रा के समय कभी भी रुद्राक्ष को धारण करके नहीं जाना चाहिए। आदि आदि जगहों पर रुद्राक्ष को कभी भी धारण करके नहीं जाना चाहिए। अब मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां रुद्राक्ष के विषय में बता रहा हूँ। रुद्राक्ष को धारण करने से पाप नष्ट हो जाते हैं। जो मनुष्य त्रिपुंड, जटा तथा रुद्राक्ष को धारण करते हैं वह यमलोक नहीं जाते हैं। जो रुद्राक्ष को सिर में तथा माथे पर त्रिपुंड धारण करते हैं और सदैव पंचाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय का हमेशा जाप करते रहते हैं, वह साधु पुरुष हमेशा पूज्य होते हैं। जो लोग शरीर में रुद्राक्ष तथा माथे पर त्रिपुंड धारण करते हैं और हमेशा पंचाक्षर मंत्र का जाप करते रहते हैं, वह इस संसार से मुक्त हो जाते हैं और उन्हें कभी भी यमलोक में नहीं ले जाया जाता है। शिवजी ने तो स्वयं कहा है, जो रुद्राक्ष धारण करता है वह मेरा प्रिय है। जो रुद्राक्ष की माला से मंत्र का जाप करता है उसे करोड़ों गुना फल मिलता रहता है। रुद्राक्ष की माला से सभी देवी देवताओं के मंत्र का जाप किया जा सकता है। रुद्राक्ष की माला धारण करने से कई करोड़ गुना फल प्राप्त होता रहता है।
तथा रुद्राक्ष धारण करने वाले व्यक्ति के पास भूत, प्रेत, पिशाच, डाकनी, साकनी आदि कोई भी नहीं आता है, उसे देखकर ही दूर भाग जाते हैं। रुद्राक्ष को धारण करने वाले व्यक्ति को देख करके शिव, विष्णु, देवी, गणेश, सूर्य तथा अन्य देवता आदि भी प्रसन्न हो जाते हैं। भस्म तथा बिना त्रिपुंड लगाए और रुद्राक्ष धारण किए बिना महादेव की पूजा नहीं करनी चाहिए। रुद्राक्ष धारण करना साक्षात शिव ज्ञान प्राप्ति का साधन है। रुद्राक्ष से बढ़कर ना कोई स्रोत है, ना कोई व्रत है। सभी प्रकार के अक्षय दानों की तुलना में रुद्राक्ष दान विशेष महिमा वाला है। जो मनुष्य किसी शांत स्वभाव वाले शिव भक्त को उत्तम रुद्राक्ष का दान करता है, उस व्यक्ति को अक्षय पुण्य फल की प्राप्ति होती है। जो व्यक्ति सोना, चांदी, नग, स्फटिक आदि चीजों में रुद्राक्ष को चढ़वा करके धारण करता है, उसे अत्यंत पुण्य फल की प्राप्ति होती है। इस वीडियो को उन लोगों तक पहुंचाइए जो लोग रुद्राक्ष के बारे में जानकारी पाना चाहते हैं। किसी को ज्ञान देना भी उत्तम है। अगर आपको बताई गई जानकारी के अलावा रुद्राक्ष के विषय में और भी जानकारी चाहिए तो आप अवश्य बताइए, मैं उस विषय पर आपको अवश्य जानकारी दूंगा। रुद्राक्ष के विषय में जो जो जानकारी मुझे महत्वपूर्ण लगी वह जानकारी मैंने निकाल करके आप लोगों को बताया है। यह सारी जानकारी मैंने पुराणों से निकाल करके बताई है।